Good morning students. Welcome to you all in your English class. Today we are going to discuss worksheet number 23 class 8th English worksheet है बेटा आपकी। स्टूडेंट अपना नेम लिखें, क्लास टीचर का नेम लिखें, कब की वर्कशीट आपकी? सिक्सटीन दिसंबर 2020। ठीक है, हम लेसन कर रहे थे दिस इज जोडीज फन। ये कंटिन्यू है। फर्स्ट वीडियो में हमने इंट्रोडक्शन किया था कि जोडी के फादर है वो बीमार है, उनको स्नेक ने बाइट कर लिया था, काट लिया था और उसका पॉइजन निकालने के लिए उन्होंने एक डॉग का लीवर और हार्ट यूज किया था। क्या करने के लिए? पॉइजन निकालने के लिए। तो जोडी के पापा है जो पैनी, उनकी लाइफ बच गई थी। अब जोडी जो डॉग को उन्होंने मारा था, हिरन को मारा था, तो उनका बच्चा था वो फान, वो वहीं पे रह गया था, तो उसको लाने की बात कर रहे हैं जोडी। ठीक है, अब लेसन में हम आगे पढ़ेंगे। अब सबसे पहले क्वेश्चन सोल्व करते हैं। क्वेश्चन के answer the following question. Is a lion pet animal? क्या लॉयन एक पालतू जानवर है? तो नो, लॉयन तो विल्ड एनिमल है ना, तो नो पे टिक करोगे। Write the name of some animal we see at your home in a village. आपको गांव में या आपके घर पे कोई जो कुछ जानवर दिखाई देते हैं ना, तो वो नाम बताओ, तो वो कौन से कौन से होते हैं। देखो कैट भी हम घरों में देखते हैं, ठीक है, डॉग देखते हैं, और क्या देखते हैं, काऊ देखते हैं, बिफलो देखते हैं, ठीक है। तो ऐसे कुछ जानवरों के नाम आप लिख दोगे, ठीक है। अब which animal do you like the most, आपको कौन सा एनिमल सबसे अच्छा लगता है? तो डॉग, क्योंकि वो घर की रखवाली भी करता है, और बाकी आपको जो अच्छा लगे वो भी लिख सकते हो आप। तो dog is a very faithful animal, so that's why I select the dog. Second B, read the following passage and answer from the lesson. जो लेसन से आपका पैसेज लिया गया है इनको ध्यान से आपने रीड करना है, ठीक है। We took its mother and it wasn't to blame. अब ये कौन कह रहा है? जोडी बोल रहा है अपने फादर को कि हमने इसकी मदर को यूज किया था, ठीक है, मदर को लिया था, and it wasn't to blame, और उसके लिए वो छोटा सा बच्चा तो मतलब जिम्मेवार नहीं है ना कि हमने उसकी माँ को यूज कर लिया। Surely it seems ungrateful to leave it to starve. Starve होता है भूखा मरना, ठीक है। अब ये अनग्रेटफुल होगा, यानी ये अच्छा नहीं होगा अगर हम उनको भूखा मरने के लिए वहीं पे छोड़ देंगे, ठीक है। श्योरली यानी निश्चित रूप से ये सही बात नहीं होगी। सन बेटा, I can't say no to you. अब पैनी बोलता है अपने बेटे जोडी को कि मैं नहीं कहता, मैं नहीं कह सकता नो, मैं तुम्हें नहीं नहीं बोल सकता। I never thought, मैं ऐसा कभी नहीं सोच सकता। I had live to see another day, कि क्योंकि मुझे ये अगर मैं उसको वो उसका यूज नहीं करते तो मैं अनदर डे मतलब दूसरा दिन नहीं देख पाता, यानी मैं ज़िंदा नहीं रह पाता अगर हम उसको यूज नहीं कर सकते करते, तो इसलिए मैं आपको नो नहीं कह सकता, ठीक है।
Can I ride back with Millville and see if I can find it कि मिलविल एक आदमी का नाम है कि मैं मिलविल के साथ राइड करके जाऊँ, घुड़सवारी करके जाऊँ see if I can find it और मुझे, मैं उसको ढूंढ ढूंढ सकता हूँ मिलविल के साथ जाके, ठीक है। टेल your माँ, अपनी माँ को बता के जाना। I said you can go मैं कहता हूँ कि तुम जा सकते हो, लेकिन अपनी माँ को बता के जाना। He sidled back to the table वो बैक टेबल के बैक में बैठ जाता है सेट डाउन बैठ जाता है। His mother was pouring coffee for everyone और उसकी मदर उसके उसके क्या कर रही थी उस टाइम पे? कॉफ़ी प्योर कर रही थी, यानी कॉफ़ी डाल रही थी सभी के लिए, ठीक है? He said उसने कहा, माँ, Pa says I can go bring back the fawn कि पा कह रहे हैं कि मैं फान को वापस ले आऊँ, ठीक है ना? फान कौन है? डो का बच्चा, ठीक है? तो मैं उसको वापस ला सकता हूँ, ये पा बोल रहे हैं। She held the coffee pot in mid air अब जैसे वो कॉफ़ी डाल रही थी तो वो बीच में ही रुक गई। What fawn कौन सा fawn The fawn belonging to the doe we kill वो फान जो उस डो से बिलोंग करता है जिसको हमने जान से मारा है। We used the doe's liver to draw out the poison and save Pa हमने उसके लीवर को यूज़ किया था ड्रा आउट यानी निकालने के लिए पॉइजन जहर। पा का जहर निकालने के लिए हमने डो का लीवर को यूज़ किया था। सी ग्रैस्प्ड अब वो थोड़ा सा बुड़बड़ाती हैं। Well for the pity sake हाँ बहुत दया की बात है मतलब दया की भावना है मेरे लिए, मेरे पर मे, मेरे मन में भी उसके प्रति। Pa says it would be ungrateful to leave it to starve पा कह रहे हैं कि उसको ऐसे भूखा मरना भूखा मरने के लिए छोड़ना अनग्रेटफुल होगा, यानी सही नहीं होगा। Well Wilson said Doe well Doe well Wilson कहते हैं दैट्स राइट मैम कि मैम ये सही बोल रहा है Nothing in the world come quite free देखो काफ़ी इंपॉर्टेंट लाइन है ये कि इस संसार में कुछ भी फ्री में नहीं मिल सकता, ठीक है ना, इस संसार में फ्री में कुछ नहीं मिलता। The boy's right and his dad right boy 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 भी राइट है, बच्चा भी सही है और उसके डैडी भी सही बात कह रहे हैं। मिल will said mill will कहता है He can ride back with me वो मेरे साथ राइड करके जा सकता है। I will help him find it मैं उसको ढूँढने में इट किसके लिए आया? फान के लिए, कि मैं फान को ढूँढने में मदद करूँगा। She set down the pot helplessly अब वो हेल्पलेसली यानी हेल्पलेसली रख देती है पोट को, पोट यानी बर्तन को, ठीक है। Well if you will give it your milk अच्छा तुम ला सकते हो अगर तुम अपना दूध, अपना मिल्क यानी जो आपके हिस्से का मिल्क है वो उसको दोगे तो ला सकते हो। We have got nothing else to feed it हमें उसको खिलाने के लिए और कुछ नहीं है हमारे पास। अगर तुम अपने हिस्से का अगर दूध उसको दोगे तो तुम ला सकते हो। मिल will said, mill will कहता है कम ऑन बॉय, अच्छा बॉय आ जाओ, we have got to rat sorry get riding, अब हम राइडिंग करके जाते हैं, ठीक है। तो ये आपकी लेसन के पैराग्राफ था, आई होप आपको समझ में आया होगा। अब हम सोल्व करते हैं इसके fill up. Now complete the following sentences using hints given in the brackets. Brackets में हिंट दिए हुए हैं, उनको यूज करते हुए आपने सेंटेंस कंप्लीट करना है। Sidled back to the table and sat down. अब बैक टेबल के बैक होके वो बैठ जाता है। कौन बैठ जाता है, जोडी या मिलविल? तो जोडी बैठ जाता है। सेकंड देखें, पा सेज, पा कहते हैं it would be ungrateful to leave to starve, कि ये अनग्रेटफुल होगा उसको भूखा मरना के लिए छोड़ना, किसको, जोडी को या फान को? तो फान को, ठीक है, फान यानी डो के बच्चे को। Who said, किसने कहा, nothing in the world come quite free, किसने कहा कि इस संसार में फ्री में कुछ नहीं मिलता? तो किसने कहा था, डॉक विल्सन ने, ठीक है। फोर्थ देखें, फोर्थ क्या है कि well if dash will get it milk you have got nothing else to feed it, ठीक है। Well if Jody give his milk, ठीक है, मदर थोड़ी ना देगी दूध, तो जोडी देगा। अगर जोडी अपने हिस्से का दूध उसको पिलाएगा तो वो उसको ला सकता है। They have no feel, उन, उनके पास उसको फीड कराने के लिए कुछ नहीं था। फिफ्थ देखें, can I ride back with Millville, क्या मैं मिलविल के साथ राइड करके जा सकता हूँ? See if I can find Fan, ठीक है, अब मैं फान को ढूंढ सकता हूँ। पा तो घर पे ही है, पर फा को क्या ढूंढेंगे, ठीक है। तो we I can find Fan, तो ये जोडी ने बोला था, ठीक है। ये आपकी सिंपल सी वर्कशीट थी बेटा, I hope सभी को समझ में आई होगी। आपने अच्छे से सोल्व करने, फिर नोटबुक में इसको लिख के भेजना है। Thank you.